आज के session में करेंगे offline files देखो offline files जो होती है वो ऐसे users के लिए होती है जो mobile users होते हैं यानि कि users क्या करते हैं अपने network से किसी other network में जाते हैं तो क्या हो जाती हैं आपके जो folders हैं जो आपने share कर रखे हैं वो inaccessible हो जाएगे ठीक है अब जब inaccessible हो जाएंगे किसी remote location पर काम करेगा वो ठीक है तो वो server पर काम कर सके यानि कि उन folders पर काम कर पर जो folders जो है उसको दिए गए हैं जो files share files उसको दी गई हैं उन files को access कर पाए ठीक है या फिर जैसे दूसरा scenario आप यूज कर सकते हैं जैसे आपके users जो हैं उनको आपने क्या है एक share folder दे रखा है और folder में एक file दे रखी है उस file पर multiple user काम करते हैं ठीक है तो ऐसी condition में क्या होता अगर network drive आपकी fail हो जाती है या network outage हो जाता है connectedly lose हो जाती है loss हो जाती है तो ऐसी condition में users चैसा प्रकाये और आप अपनी ट्राइब को और जब access नहीं कर पायेंगे तो क्या करेंगे खाली पाड़ जाएंगे ठीक हैं तो काम तो करना ही है उन्हें तो ऐसी condition में आप क्या कर सकते हो ने इन्फोर्स कर सकते हो कि आप आफ लाइन में भी काम करो, नेटवर्क आउटेज है तो भी आप काम करो, तो उसके लिए आप क्या करोगे, आफ लाइन फाइल्स इनेबल कर सकते हो, तो इसका तरीका देखो बिल्कुल सिंपल है, आप सर्वर पे जाओगे और यहाँ पे शेर राइब बना दो गए आप, एक फोल्डर बना लो, हमने यहाँ पे फोल्डर बनाना है, मैंने यहाँ लिख दिया अकाउंट्स, शेर ठीक है, और इसको मैंने यहाँ पे शेर कर देना है, देखो यहाँ कैशिंग आएगा, इसमें जाके आपको लास्ट वाला अप्शन सेलेक्ट करना है, अप्टिमाइज फार पर्फोर्मेंस, इतना करने के बाद अप्लाई करोगे, ठीक है, और अब इसके अंदर आप अपनी, जो शेर फाइल से हैं, उन्हें आप डाल देखो, ठीक है, अब मैं यहाँ पर इसको एक्सेस करूँगा, दूसरी साइट से, एक्सेस कर रहे है, मेरे पास यह आगया, अकाउंट शेर, इसके अंदर फाइल से, आप इस समय काम कर रहे हूँ, क्योगी कनेक्टिविटी है, काम कर पा रहे हूँ, ठीक है, किया काम, यहाँ देखो, ऑप्शन आएगा, आलवेज अवलेवल अफ लाइन, इस पर क्लिक करना है, इसका आइकन हो जाएगा, देखो, यहाँ लिखा रहे है, कि यह जो फाइल है, वो स्पेसल फाइल है, यहने कि यह क्या आफ लाइन इनेबल फाइल से, ठीक है, अब मैं यहाँ पर देखो, जो सर्वर है, इसको डाउन कर देता हूँ, सस्पेंड कर दिया मैंने, यह सर्वर आफ हो जाएगा, हो गया आफ, यह देखो, अब मैं इसको एक्सेस करना चाहरा हूँ, सर्वर को, तो स्लेश स्लेश सर्वर का, आई पे डाल दिया मैंने, एक्सेस करने के लिए, अब इदे को थोड़ा टाइम लगाएगा, क्योंकि यहाँ पर आफ हो गया है, सर्वर, अब यह क्या करेगा, सर्च करेगा, उन फाइल क जो आफ लाइन होगी, उन्हें दिखाएगा सिर्फ, तो थोड़ा सा टाइम लगाएगा यहाँ पर, यह देख, ऑफ लाइन में भी देखो यह दिखा रहा है, उस फोल्डर को दिखा रहा है सिर्फ, जो हमने आफ लाइन इनेबल किया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर जो फाइल है वो आ गई है, अब इसके अंदर आप काम कर सकते हो, आफ लाइन में भी क्या है, आपकी फाइल एक्सेस हो रही है, आप काम कर रहे हो, आप चाहे तो हैं नहीं फाइल बना सकते हो, एक दूसरी आपने फाइल बना ली, इसमें भी आप काम कर रहे ठीक है कोई दिक्कत नहीं हो रही यूजर को काम करने में अब आपका सर्वर जो है तनेक्ट हो जाता है यह देखो रीचेबिल्टी हो जाएगी जैसे रीचेबिल्टी होगी नेटवर्क एक्सेस होगा कनेक्ट्विटी आएगी तुरंती फोल्डर क्या हो जाएंगे अपडेट हो जाएंगे ठीक है यह सर्वर मैंने ओन कर दिया है और मैं यहां पर चैक करना चाहता हूं अभी क्या यह फोल्डर अपडेट हुआ है कि सर्वर पर मैंने किस नम से बनाई थी यह रही आप देखरो एक ही फाइल आ रही है और यहां पर डेटा भी अपडेट नहीं है अभी सिंकिंग हुई नहीं है पूरी समझ रहे हो आप देखो मैं क्लाइंट साइट पर जा रहा हूं यहां पर देखो एक आइकन क्रेट हो जाता है जैसे कहता है सिंक सेंटर आइकन इस पर डबल क्लिक कर दीजिए आप तो यहां पर देखो यह देखो लिखा रहा है रिशेंट सिंक अक्टिविटी सिंक नाव अगर इमीटेटली आपको सीkte आना तो सिंक नाव पे किलिक डाए अढरवाइस टावब्स आप लोगोः आफ लॉगश लोगए जासी करोsun को जाएका तो इसकी सैटिंग्स होती इसकी सैटिंग्स यहां पर होती है यहां यहां पर यह पारटनरश मिला दिखा रहा रही है ठीक है इनक्रिप्शन दिखा रहा है नेटवर्क दिखा रहा है चेक फॉर दस्लो कनेक्शन एवरी फाइप मिनट यह पांच मिनट पे चेक करता है ऐसा नहीं कि आप सेकंड में ही आपका जो है यह अपनेक्टिविटी बना देगा ऐसा नहीं है तो जितना टाइम यह चेक करता रहेगा तो अभी फाइप मिनट यहां पे डाला है यह इसकी सेटिंग है तो अब यह सिंग सेंटर की सेटिंग्स में आप व्यू रिजल्ट में जाएंगे यह दिखा रहा है सिंग कंप्लिटेट फस्स दिखा रहा है दूसरा सिंग जो है अभी आपका हुआ ही है अगर कोई कंप्लिक्शन है वो यहां दिखाता है यह तो आपको सिर्फ इस पर जाना है कि अभी आपको कि वो अपको सिंगी आपको इस ड्यार की रहाँ, वो हो हो लफ पर जाएंज को कर दिया मैंने इसको रिफ्रेस्ट करेंगे यहाँ पर सिंग कंप्लेट हो जाएगा यहाँ पर स्टूली इसमें डाल सकते हो आप कब-कब जो है इसको एक बार आपको लॉग ऑफ में जाना है और लॉग इन करना है यह सिंग स्टार्ट हो गया देख इसको और सिंग कंप्लेट दिखा रहा है ठीक है तो लॉग अफ लॉग इन किया हमने यहाँ पर ठीक है अब एक्सस करके देखते हैं आपर दोनों फाइल दिखा रहा है यहाँ यहाँ कि सिंग हो चुका है अब सर्वर पर जाते हैं और चेक करते हैं सर्वर पर आएंगे और जाएंगे चेक करेंगे तो आप देख सकते हो अपडेट हो चुका है तो यह था तुमारा ओफ लाइन शेरी करते हैं